जय हिंद। देखिए, हम POLITICAL SCIENCE और इंटरनेशनल रिलेशन ऐच्छिक विषय, ठीक है, ऑप्शनल सब्जेक्ट का हम एक क्वेश्चन समझने का प्रयास करेंगे, जो है इसे डिकोड करने का प्रयास करेंगे। नाइनटीन एटी वन में पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर फोर है कि the powers and influence of the cabinet. देखो, जब हम लोग भारत सरकार की बात करते हैं तो उसका एक मंत्रिमंडल होता है, अतीत काल से ही, मतलब प्राचीन भारत से ही। इंडिया को ऐसे ही मदर ऑफ डेमोक्रेसी नहीं कहा जाता है। आप लोग अगर भारत का इतिहास से परिचित होंगे तो आपको जो है वैशाली या लिच्छवी जनप्रदेश या जनपद के बारे में मालूम होगा। तो फिर जो है अगर आप वेद और कह सकते हो कि स्मृति या ऋचाओं की बात करो तो उसमें भी सभा और समिति का वर्णन मिलता है, ठीक है। वेद में भी इस चीज़ का जो है आपको उल्लेख मिलता है। तो आप कहीं ना कहीं आप पाओगे कि कोई भी जो है निर्णय जो है वो एक व्यक्ति नहीं लेता था, बल्कि एक सभा होती थी, एक समिति होती थी, कई लोग जो है उसमें बैठकर जो है बहुमत के आधार पर फैसला लिए कर, लिया करते थे। फिर जब आप राजे महाराजाओं का समय देखेंगे, जब मोनार्की देखेंगे प्राचीन भारत में या फिर मध्यकालीन भारत में, उस समय भी आपको जो है पूरे के पूरे मंत्रिमंडल का जो है आपको वर्णन मिलेगा कि किस प्रकार जो है राजा के साथ साथ कई एक मंत्रियों का एक जमावड़ा होता था, जनसभा होता था और उसी के अंतर्गत जो है कोई भी निर्णय लिए जाते थे। हाँ, यह बात सही है कि राजा का फैसला ही अंतिम फैसला होता था, लेकिन राजा भी जो है अपने मंत्रिमंडल से विचार विमर्श और परामर्श करने के उपरांत ही कोई ठोस निर्णय लेता था। तो इस बातों को हम लोग जानते ही हैं। फिर जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद भारत आज़ाद हुआ तो ठीक उसी प्रकार हमने गवर्नमेंट फॉर्म किया, तो उसमें हमारी जो सर्व कह सकते हो शक्तिमान अगर कोई पद है तो वह है प्राइम मिनिस्टर का। तो प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मतलब होता है प्रमुख और मिनिस्टर मतलब मंत्री। वह भी एक मंत्री हैं, लेकिन मंत्रियों में वो प्रमुख हैं, ठीक है। मतलब first among the equals, all minister are equal in their power and position, but the prime minister is first among them all, ठीक है। मतलब वो सभी मंत्रियों में से प्रमुख है और अग्रणी है, सबसे पहले मंत्री वही हैं। तो ये बातें वही कही जा रही है कि देखो, हम लोग जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर के बारे में संविधान में पढ़ते हैं कि पूरे के पूरे जो है आ, सरकार होगी, सरकार के कह सकते हो कि एक प्रधानमंत्री होंगे, प्रधानमंत्री के नेतृत्व में सरकार चलेगी और प्रधानमंत्री फिर जो है अपनी इच्छा अनुसार जो है पूरे के पूरे मंत्रिमंडल का गठन करेंगे। मतलब मोर और लेस जैसे अभी अगर भारत सरकार की बात करूं तो उसमें देखो फिर जो है गृह मंत्री हो गए, अभी जैसे प्रधानमंत्री है ना नरेंद्र मोदी, फिर गृह मंत्री अमित शाह, फिर नेशनल और हाईवे मिनिस्टर नितिन गडकरी, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर श्रीमती निर्मला सीतारमन। ठीक इसी प्रकार पूरा का पूरा एक मंत्रिमंडल होते हैं और मंत्रिमंडल में मुख्यतः जो होता है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर ही होते हैं और स्टेट मिनिस्टर होते हैं, ठीक है।
और लेकिन ये जो कैबिनेट आप जो जिक्र है ना, ये कैबिनेट का कहीं कोई जो है संविधान में वर्णन नहीं है। मूलतः कैबिनेट जैसा शब्द कोई संविधान में वर्णन नहीं है, लेकिन ऐसा कहा जाता है कि जितने सदस्यों की संख्या होगी, ठीक है, उसका जो है पंद्रह प्रतिशत जो है ही मंत्री बनाया जाएगा। अब क्योंकि भारत इतना बड़ा देश है, इतना विशाल देश है, तो कोई कृषि मंत्री है, कोई स्वास्थ्य मंत्री है, कोई शिक्षा मंत्री है, कोई विदेश मंत्री है, कोई वित्त मंत्री है, फाइनेंस मिनिस्टर है, तो इस प्रकार पूरा का पूरा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और council minister of state of independent charge मिलाकर बहुत सारे कह सकते हो कि हो जाता है। मान लो पाँच सौ तैंतालीस मेंबर का पंद्रह परसेंट, तो पूरा एक लंबा चौड़ा मंत्रिमंडल होता है। अब जो है प्रधानमंत्री जब कोई भी फैसला और निर्णय को लेते हैं तो ये संभव नहीं होता है कि सभी मंत्रियों के साथ हमेशा हर बात को डिस्कस किया जाए, और यह तार्किक भी नहीं होगा। मान लो कोई स्वास्थ्य से संबंधित कोई मुद्दे हैं तो वो जो है कृषि मंत्री से उसका क्या तात्पर्य है, तो सभी मंत्रियों मंडल से हर मुद्दे पर हर बार चर्चा करना ना ही तार्किक है और ना ही कह सकते हो कि संभव इसकी पॉसिबिलिटी है। तो इसके लिए जो है कुछ मंत्रिमंडल जो कैबिनेट मिनिस्टर के रैंक के होते हैं, जो कि कह सकते हो कि प्रमुख मंत्रालय जिसको कहते कह सकते हो, जिसमें कि आप कह सकते हो कि गृह मंत्री हो गया, वित्त मंत्री हो गए, विदेश मंत्री हो गए, डिफेंस मिनिस्टर हो गए, ठीक है, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आ गए, नेशनल और हाईवे मिनिस्ट्री हो गया, इलेक्ट्रॉनिक मिनिस्टर हो गया, I T and information ministry हो गए। तो ऐसे कुछ दस पंद्रह मंत्रियों का एक समूह वो जो है कैबिनेट मिनिस्टर के तौर पे जाने जाते हैं। और इस कैबिनेट मिनिस्टर के आगे भी आप लोग कभी कभी पढ़ोगे, और यह यूपीएससी के जो है POLITICALSCIENCE के ऑप्शनल सब्जेक्ट में पूछा भी गया है, एक होता है किचन कैबिनेट, कि इतने मंत्रियों में भी दो चार ऐसे एकदम विशिष्ट और कह सकते हो कि आ, आ, जिसको जिस पे जो है प्रधानमंत्री बहुत भरोसा करते हैं, या फिर एकदम जो है तीन चार लोगों का ही समूह होता है। अभी जैसे वर्तमान में जो है कह सकते हो अगर किचन कैबिनेट की बात करूं तो उसमें आ गए आपके जो है नरेंद्र मोदी, ठीक है, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री अमित शाह, डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह, वित्त मंत्री फाइनेंस मिनिस्टर, ठीक है, विदेश मंत्री हो गए, और एक दो मिनिस्टर नेशनल और हाईवे मिनिस्टर, एक दो मिनिस्टर, ऐसे मतलब तीन चार लोगों का ही गुट जो होता है वह मूल जो है फैसला लेता है, और उसके बाद कोई भी निर्णयों को कैबिनेट में रखा जाता है। आप लोग समाचार में सुनते ही होंगे कि आज कैबिनेट के द्वारा इन इन प्रस्तावों पर मुहर लगा या ये ये विषय जो है कैबिनेट के द्वारा पारित किया गया। तो ऐसे ही हम लोगों को जो है कैबिनेट मिनिस्टर के बारे में आप लोगों को हम डिटेल में बता ही दिए। तो कहा जा रहा है कि the power and the influence of the cabinet, जो कैबिनेट मिनिस्टर का पावर है, उसका influence है, वो दिन प्रतिदिन ग्रेजुअली और बढ़ते ही जा रहा है, ठीक है। और कहा जा रहा है इंक्रीज्ड और इंक्रीजिंग, मतलब अब तक बहुत बढ़ चुका है। स्वाभाविक सी बात है, सारे निर्णय कैबिनेट के द्वारा ही लिए जाते हैं, अल्टीमेट निर्णय कैबिनेट के द्वारा ही लिया जाता है। और कह सकते हो कि उसमें भी किचन कैबिनेट और प्रमुख है, ठीक है। और कुछ कुछ मसलों पर जो है काउंसिल ऑफ मिनिस्टर से भी जो है मतलब, लेकिन अंतोगत्वा जो साइन होता है ना वो सारे काउंसिल ऑफ मिनिस्टर और कैबिनेट मिनिस्टर का ही होता है, ठीक है। जो सब जो है कह सकते हो उसके बाद राष्ट्रपति वगैरह को भेजा जाता है, तो वो सब आगे प्रक्रिया हम लोग कभी समझेंगे जब अमेंडमेंट को पढ़ेंगे। लेकिन यहाँ कहा जा रहा है कि कैबिनेट की शक्तियां दिन प्रतिदिन और बढ़ी है और बढ़ती ही जा रही है, and ought to be diminished. और क्या इस कैबिनेट के निर्णयों कह सकते हो कैबिनेट की शक्ति को कम कर देना चाहिए? तो इसे इस इस प्रश्नों के उत्तर देते हुए हमें डिस्कस करना है, ठीक है, इस पर विचार विमर्श करना है। और डिस्कशन में कहने का मतलब यह है कि आप जो है अपने अनुसार प्रश्नों के उत्तर को लिखेंगे। अब जो है इसमें जो है कैबिनेट मिनिस्टर की यहाँ बात कही गई है। अब है कि कैबिनेट मिनिस्टर ना अधिक लंबा होता है ना अधिक छोटा होता है। इसकी पावर तो ग्रेजुअली जो है बढ़ रही है या बढ़ी हुई पहले से ही थी, आज़ादी के बाद से नेहरू के शासनकाल में या इंदिरा गांधी जी के शासनकाल में भी कैबिनेट मिनिस्टर का बहुत प्रभाव होता था और किचन कैबिनेट का भी। तो मोर और लेस कहने का मतलब है कि अगर आप इसको इसके पावर को डिमिनिश करोगे तो कैसे करोगे, क्योंकि जो जो इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है वो तो इसी के अंतर्गत रहते हैं, और मिनिस्टर का जो शक्ति है एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स को जारी करने के लिए उसे तो आप डिमिनिश कर नहीं सकते हैं। तो ओवरऑल जो है इसकी जो ताकत है वो बहुत कह सकते हो कि तार्किक भी है और ये संविधान से कह सकते हो डिराइव करते हैं, तो इसमें कोई किंतु परंतु है नहीं। और हाँ, यह बात सही है कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की मीटिंग भी बीच बीच में होते रहनी चाहिए, ठीक है। ये बातें आप अपने अनुसार से लिख सकते हो। आशा करता हूँ कि वीडियो समझ में आ गया होगा। अब हम लोग एक नए क्वेश्चन को डिस्कस करने जाएंगे। That's all, thank you.